नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर है धान किसानों के लिए। धान बासमती के भाव में आई है तेज़ी किसानों के चेहरे के लिए। तो धान बासमती जल्द होगा छः हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के पार। तो बड़ी खबर है, बड़ी अपडेट है। तो बता दें कि जो धान के भाव बढ़ रहे हैं इसकी वजह क्या है इस वीडियो में बताएंगे। अगर आप यहाँ पर धान की ताज़ा मंदी रिपोर्ट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो जी हाँ, बता दें कि बासमती जो धान है इसमें भाव इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि धान जो है मंडियों में कम पहुंच पा रही है। इसकी खास वजह क्या है तो बता दें कि यहाँ पर जो धान यानी कि मिलर हैं, जो चावल मिलर हैं, वो माल एकदम से ख़रीद रहे हैं। तो भाव एक बार फिर से अट्ठावन सौ रुपये प्रति क्विंटल पहुँचे हैं। इसलिए जो किसान हैं सोच रहे हैं भाव आगे और बढ़ेंगे, इसलिए धान रोके हुए हैं। और साथ में बता दें कि मिलों में धान कम हो चुका है, इसलिए जो ख़रीदार हैं वो लगातार चढ़ बढ़कर धान खरीद रहे हैं, तो इसलिए भाव ज़्यादा हुए हैं। एक दूसरी खास वजह यह है कि बता दें कि बारिश की वजह से उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान जहाँ जहाँ बासमती के जो धान होते हैं तो वहाँ पर बारिश की वजह से उत्पादन में भी फ़र्क पड़ा है और काफ़ी फसल लेट हो गई है, मंडियों में पहुँचने से पहले तक अभी तक लेट हुई है। इसलिए जो भाव हैं हाथों हाथ जो है ख़रीदार ले रहे हैं, भाव खरीद भाव के हिसाब से धान खरीद रहे हैं, इसलिए यहाँ पर तेज़ी दर्ज की जा रही है। तो ऐसा विगत दिनों में और भी भाव बढ़ सकते हैं, छः हज़ार के पास पहुँच सकते हैं। फ़िलहाल मंडियों में अब फ़िलहाल आगे दस दिन में बासमती धान की बम्पर आवक देखने को मिलेगी। तो फ़िलहाल अभी जो भाव हैं वो ठीक चल रहे हैं और आगे भाव इतने बढ़ने की ना के बराबर संभावनाएं हैं। तो फ़िलहाल जो अपडेट है पंजाब की तरन तारण मंडी से, यहाँ पर ग्यारह इक्कीस कंबाइन से कटा हुआ धान का भाव है बयालीस सौ पंचानवे रुपये प्रति क्विंटल। ग्यारह इक्कीस हाथ से कटा हुआ है पैंतालीस सौ चौंतीस रुपये, जबकि सत्रह कंबाइन से कटा हुआ है उनतालीस सौ पैंसठ रुपये, हाथ से कटा हुआ है चार हज़ार साठ रुपये, पी सेवन बासमती सैंतीस सौ छियानवे रुपये और डीपी धान का भाव उनतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल, पंद्रह जीरो नौ का भाव है अड़तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। मध्य प्रदेश की मंडी दीप में धान सत्रह अठारह का भाव तैंतीस सौ रुपये, सोलह बानवे का भाव इकतीस सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल। किसान भाइयों, जो सबसे टॉप भाव निकला है वो तरावड़ी मंडी हरियाणा से बासमती तीस नंबर का भाव अट्ठावन सौ बावन रुपये प्रति क्विंटल। किसान भाइयों, गिद्दड़बाहा मंडी पंजाब डीपी धान का भाव अड़तीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल, सोलह बानवे का भाव छत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। कैथल में बासमती तीस नंबर पचपन सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल। तो ये रही अपडेट लगातार भाव के लिए। अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।